जी डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? I hope आप सब ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे एक्सरसाइज के mcqs की, chapter number six solutions federal board ninth class chemistry. जी तो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर वन है the encircle the correct answer में the maximum amount of sodium acetate. Sodium acetate का फॉर्मूला होता है एन ए टू बल्कि C H three C double O H होता है और उसकी जगह सोडियम लगा दें, that is sodium acetate. ठीक है, that is the formula of sodium acetate that dissolves in hundred gram of water. Sodium acetate लिया है आपने, ठीक है जी, सोडियम एसीटेट, और इसको आपने हंड्रेड ग्राम पानी में डिसॉल्व कर दिया है at zero degree Celsius. Temperature जो है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है। हंड्रेड एंड नाइनटीन आपके पास जो है वो ग्राम लिया हुआ है आपने and hundred seventy gram at hundred degree Celsius लिया हुआ है, यानी ज़ीरो डिग्री पे जो सोडियम एसीटेट हल हुआ है। स्टूडेंट्स, दो सिचुएशंस हैं आपके पास। एक आपके पास बीकर है, ठीक है, इसमें आपने लिया हुआ है hundred and nineteen gram of sodium acetate और यहाँ पे जो टेम्परेचर है इस वक्त इस बीकर का that is zero degree Celsius, और जो आपने पानी लिया हुआ है that is something like hundred gram. और इसी तरह से आपके पास एक और बीकर है और एक और बीकर में भी आपने लिया हुआ है सोडियम एसीटेट, ठीक है जी, सोडियम एसीटेट लिया हुआ है और यहाँ पे जो टेम्परेचर है that is hundred degree Celsius और यहाँ पे आपके पास जो ग्राम्स ऐड हुए हैं that is one hundred and seventy grams. तो ये डिफरेंस है। तो if you place one seventy gram of sodium acetate in hundred gram water at zero degree the resulting solution will be, यानी वो कह रहे हैं कि maximum amount of sodium acetate जो है, यानी ये सोडियम एसीटेट जो है वो उसमें हल हो जाएगा मैक्सिमम ज़ीरो डिग्री पर, इतना तो हल हो ही जाएगा। और अगर आप लेट से that के सोडियम एसीटेट ले रहे हो और एक सौ सत्तर ग्राम यानी हंड्रेड डिग्री पे इतना हल हो जाएगा। You know that आपने पहले पढ़ा है कि टेम्परेचर बढ़ जाने से सॉल्युबिलिटी इंक्रीज़ कर जाती है, solubility increases with the increase of temperature, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो what they are saying कि अगर आपने मैक्सिमम अमाउंट सोडियम एसीटेट की डिज़ोल्व कर ली है हंड्रेड ग्राम वाटर में ज़ीरो डिग्री पे वो इतनी ऐड कर ली है एंड सेवेंटी डिग्री पे इतनी ऐड कर ली है, तो if you have placed one seventy sodium acetate gram sodium acetate hundred what at zero degree, यानी अब आपने क्या सीन किया है कि आपने ज़ीरो डिग्री के ऊपर कितना ऐड कर लिया hundred gram at hundred and hundred, ये हंड्रेड ग्राम का लिख दिया मैंने यहाँ पे, यहाँ पे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस लिखा, जीरो डिग्री लिख दिया ना यहाँ पे, hundred gram of water, okay fine, ये सॉल्वेंट है, सही लिखा है मैंने।
और यहाँ पर हमारे पास अगेन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, लेकिन हंड्रेड ग्राम ऑफ वाटर ही है, ठीक है, ये सॉल्वेंट है, वाटर सॉल्वेंट है, तो ये हंड्रेड सेवेंटी लिया। अच्छा, अब जीरो डिग्री पे कितना ऐड कर रहा है, हंड्रेड नाइनटीन ऐड ग्राम ऐड कर रहा है। लेकिन अब क्या हो रहा है कि आप यहाँ पे वन सेवेंटी अगर ऐड कर दोगे, वन सेवेंटी ग्राम ऐड कर दोगे, तो अगर यहाँ पे वन सेवेंटी आप ग्राम ऐड कर रहे हो तो you are just doing a great job. तो आप बना रहे हो सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन, राइट। ये होगा हमारे पास आंसर इसका मेरे ख्याल में। तो मुझे तो अभी सुपर सैचुरेटेड ही लग रहा है, राइट। तो वन मोलर अगर चेक करना है तो वन मोलर सोडियम एसीटेट का हम वज़न निकाल लेते हैं। सोडियम एसीटेट जो है that contain sodium acetate, carbon C three C double O N A है ना, इसको कंडेंस कर लो, C two H three O two और एन ए इसका होगा फार्मूला। तो इसका मैसेज प्लेस कर दो, दो कार्बन है और तीन हाइड्रोजन है और दो ऑक्सीजन है और एक ही सोडियम है। सो कार्बन ट्वेल्व और थ्री हाइड्रोजन्स, इसका मैस वन होगा, और टू ऑक्सीजन, इसका मैस सिक्सटीन होगा और ट्वेंटी थ्री होगा इसका मैस। सबको अगर ऐड कर लेंगे तो twenty four plus three plus thirty two plus twenty three, okay, twenty four, thirty two, twenty three and three, four two six three nine three twelve, one carry, four five six seven eight, eighty two. अगर स्टूडेंट्स आप एटी टू ग्राम जो है वो ऐड करते हैं, यानी एटी टू ग्राम अगर आप ऐड करते हैं sodium acetate in in a beaker, और इसमें आप एटी टू ग्राम डालते हैं और you have hundred grams of water, and I don't know किस टेम्परेचर पे भी ऐड कर लें आप, बेशक ज़ीरो डिग्री पे ऐड कर लें, room temperature twenty five degree पे ऐड कर लें, लेकिन एटी टू आपने ऐड करना है कम अज़ कम। तो that makes one molar solution, right, that makes one molar solution. लेकिन I don't think so कि ये वन मोलर सोल्यूशन अगर आप वन सेवेंटी ऐड कर रहे हैं ज़ीरो डिग्री पे, तो I think so super saturated answer होगा। और कई बुक्स में सैचुरेटेड कहा गया है, लेकिन I will go for super saturated solution, क्योंकि आप सैचुरेटेड वो होता है कि जो एक ख़ास वैल्यू ऐड कर सकता है, you know one seventy add कर लिया तो ख़ास वैल्यू से ज़्यादा ऐड नहीं करेगा। और अगर आपने क्या किया हुआ है कि आपने सैचुरेटेड वैल्यू से भी ज़्यादा वैल्यू ऐड कर दी है किसी सोल्यूशन में, तो that makes an idea of super saturated solution. So C is the right answer. उसके बाद चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How many moles of sodium atoms are present in two point three grams of sodium? Okay, so what we know that one mole of sodium is equals to twenty three grams, ठीक है। और यहाँ पे डाटा से पता लग रहा है कि टू पॉइंट थ्री ग्राम का आंसर निकालना है, तो यहाँ से ट्वेंटी थ्री ग्राम उड़ाना होगा, तो इसको इधर ले आएंगे, डिवाइड हो जाएगा one by two three moles of sodium is equals to one gram हो जाएगा, क्योंकि ट्वेंटी थ्री शिफ्ट हो गया, यहाँ पे डिवाइड हो गया। सो दोनों तरफ क्या मल्टीप्लाई आएंगे, टू पॉइंट थ्री को, two point three multiplied by one by two three moles of sodium is equals to two point three into one gram. तो इसका आंसर क्या निकल आएगा? So two point three है students, that is what you just really want to study and understand. Two point three है। Okay, so uh, what we need to do here, two point three multiplied by, sorry, divide by divide by twenty-three and we get zero point zero one, यानी zero point one मोल जो हैं ऑफ सोडियम होंगे two point three grams of sodium में। तो आपके पास अगर two point three gram sodium है तो आपके पास ज़ीरो पॉइंट वन मोल्स होंगे। So C is the right option. Let's go for the next question, third one. Okay, so third they are asking what is the mass of five moles of hydrogen gas. यानी आपके पास फाइव मोल्स है तो वन मोल जो है ऑफ गैस है जी एच टू गैस, वो बराबर होगी two point zero I don't know one six के बराबर हो जाएगी। तो इसको आप फाइव से मल्टीप्लाई कर दें तो फाइव मोल्स का आंसर आ जाएगा। Five is going to be multiplied on both sides, तो फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो I don't think so कि टेन के अलावा कोई आंसर आने वाला है। So C is the right option for this question. How many atoms are there in twenty eight gram of nitrogen? कितने एटम्स होंगे स्टूडेंट्स? ट्वेंटी एट ग्राम आपके पास नाइट्रोजन है, twenty eight gram of nitrogen gas. याद रखिएगा एक नाइट्रोजन जो है उसका वज़न fourteen I don't know fourteen grams होता है। तो ये फोर्टीन ग्राम्स को अगर आप टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो you will get twenty eight. तो I think so कि ये मॉलिक्यूलर मास है, that gives you the idea of Avogadro's number, और एवोगैड्रोज नंबर को जो है आप एन ए से भी जाहिर कर सकते हैं। So that makes an idea, Avogadro's number is the right answer. Okay, so let's go for the next question. How many atoms are there in point one mole of carbon? Okay, so what we know that uh, one mole of carbon जो है वो बराबर होता है ट्वेल्व ग्राम्स के। Right, they are asking a question कि how many atoms are there, और फिर ट्वेल्व ग्राम में जो है वो six point zero two into ten to power twenty three atoms होते हैं।
ठीक है, ट्वेल्व ग्राम्स में इतने एटम्स जो हैं वो होते हैं कार्बन के। हमें आप आपको और मुझे ये पता होना चाहिए, <laughs> राइट right, मुझे तो वैसे पता ही है। Okay, so that makes an idea. Twelve grams contain this much number of atoms. What we need to do, one gram इधर कर देते हैं। One gram is equals to six point zero two into ten power twenty three over twelve atoms, right? और इसको जो है अगर हम क्या करें नेक्स्ट अब ये कर सकते हैं कि हमें ज़ीरो पॉइंट वन मोल चाहिए, right? Okay, so what we need to do, okay, so one gram contains this much of atoms, हमें ज़ीरो पॉइंट वन मोल चाहिए। Okay fine, so one mole contains this much of atoms, right? इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं इक्वेशन को। One mole is equals to six point zero two into ten power twenty three atoms, ठीक है, वन मोल ऑफ कार्बन आप कह लो। Okay, so if you just think it और इसको सॉर्ट आउट करना चाहें तो what you gonna do that definitely one को इधर लाके से डिवाइड करोगे, you can get the same answer. तो आपने कि, किसका आंसर निकालना है, आपने निकालना है ज़ीरो पॉइंट वन मोल का। दोनों तरफ आप ज़ीरो पॉइंट वन मोल को मल्टीप्लाई कर दो, वन मोल ऑफ कार्बन को यहाँ मल्टीप्लाई कर दो और यहाँ पे भी zero point one multiplied by six point zero two को इंटू टेन पर ट्वेंटी थ्री को एटम्स के साथ मल्टीप्लाई कर दो। Okay, so if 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 you multiply, okay fine, यहाँ पर तो आपको पता लग गया ना, यहाँ पर क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट वन मोल आ जाएगा ऑफ कार्बन। और यहाँ पर क्या होने वाला है, राइट, यहाँ पर देख लेते हैं। सो, यहाँ पर क्या होगा, आ, अगर हम ज़ीरो पॉइंट वन को मल्टीप्लाई करेंगे with six point zero two six point zero two तो हमारे पास आंसर आ जाएगा zero point six zero two into ten to power twenty three. I think so zero point one वो इतने होंगे एटम्स कार्बन के, ठीक है। Okay, so what we need to do, इसको थोड़ा सा साइंटिफिकली थोड़ा करेक्ट करते हैं, यहाँ पॉइंट लगाते हैं, ठीक है, we are just moving ahead here. तो ये हो जाएगा six point zero two into ten to power negative one into ten to power twenty three. इनको सॉर्ट आउट करेंगे, बेसिस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगी, तो टेन टू पावर क्या बन जाएगा twenty two, six point zero two into ten power twenty two. I think so B is the right answer for this question, right? B is the right answer. Clear? उसके बाद चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो है पूछा जा रहा है, solution of caustic soda, sodium hydroxide has a concentration of four grams per decimeter cube. ये इसकी कंसंट्रेशन है students. What is the mass of sodium hydroxide contain two fifty centimeter cube of this solution? Okay, so that's quite big problem I think. Students, इस क्वेश्चन को सॉर्ट आउट करने के लिए आपको वो कंसंट्रेशन दे रहा है, याद रखनी है आपने एक बात, कंसंट्रेशन को आपने कन्वर्ट करना है मोलैरिटी में, और मोलैरिटी फिर आगे से मैस में कन्वर्ट हो सकती है। जैसे मैंने आपको चैप्टर नंबर वन में एक फार्मूला समझाया था कि अगर आपको मोल्स पता है यानी मोलैरिटी पता है तो आप नंबर ऑफ पार्टिकल्स कैलकुलेट कर सकते हो।
और अगर आपको मोल्स पता हैं तो आप मैस ऑफ अ सब्सटेंस भी कैलकुलेट कर सकते हो। You can calculate the mass of a substance. तो यहाँ से हमें क्या समझ में आ रही है कि अगर आप मोल को मल्टीप्लाई करते हैं, whatever the mole you know multiply by Avogadro's number, तो आप नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे आ जाते हो। अगर आपको नंबर ऑफ पार्टिकल्स पता हैं, whatever the number of particles you know, उसको आप एवोगैड्रोज नंबर से डिवाइड करते हो, आप दोबारा मोल्स पे आ जाते हो। अगर आपको मैस ऑफ सब्सटेंस पता है, right, mass of a substance पता है, you can multiply mass of a substance into the molar mass of that substance, तो आप इसको मोल पे आ सकते हो। अगर आपको मोल्स पता है तो मोल्स को आप डिवाइड कर दो मोलर मैस के साथ, तो आप सब्सटेंस पे आ सकते हो। यानी अभी क्या होने वाला है, अभी कंसंट्रेशन से हम मोलैरिटी पे जब आएंगे तो हमने मैस और सब्सटेंस पे जाना है, यानी मैस पता करना है। तो हम क्या करेंगे, जो भी मोल्स हमें पता लगे हैं उसको हम मोलर मैस से कर देंगे डिवाइड। क्यों? क्योंकि मोलर मैस जो है हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड का, याद रखिएगा, that is forty twenty three होता है और सिक्सटीन होता है और वन होता है, so seventeen plus forty grams, right. तो मोलर मैस सोडियम हाइड्रोक्साइड का फोर्टी ग्राम्स है। इसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। सो स्टूडेंट्स, हमें क्या पता है कि अभी फ़िलहाल हमें पता है कि फोर ग्राम्स जो है mass of N A O H जो है वो है आपके पास one decimetre cube of solution में, ठीक है। और वन डेसीमीटर क्यूब का मतलब होता है थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब्स, यानी ये हमारे पास इक्वेशन है। अब हमने क्या करना है कि हमने इसको टू फिफ्टी करना है, राइट। तो क्या करेंगे, यहाँ से हम आ, इस वैल्यू को उठा के डिवाइड कर देंगे। सो यहाँ पर आ जाएगा four over thousand mass grams mass of N A O H, और यहाँ पर आप क्या हो जाएगा, वैल्यू वन सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगी, ठीक है। अगर आपने थाउजेंड को डिवाइड कर दिया वहाँ जाके तो ऑफ सॉल्यूशन हो जाएगा ये। तो आपने टू फिफ्टी को दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देना है। टू फिफ्टी को आप यहाँ मल्टीप्लाई कर दें, फोर बाई थाउजेंड हो जाएगा ये ग्राम्स ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड, और ये बराबर आ जाएंगे two fifty into one centimetre cube of solution. यानी आपने क्या करना है, आप जीरो से जीरो को कट कर दें, फाइव फोर से करें तो ये हंड्रेड हो जाएगा, राइट। तो हंड्रेड के बाद जो है तो ये हंड्रेड डेफिनेटली से ट्वेंटी फाइव फोर से करेंगे तो हंड्रेड हो जाएगा, और फिर नीचे आपको कट हो गया था तो हंड्रेड रह गया, तो hundred grams of N A O H is equals to two fifty centimetre cubes of solution. तो आपके पास इसको कट कर देंगे तो you just got one gram, one gram of N A O H is equals to two fifty centimetre cube of solution. यानी आपके पास जब उसने एक मदर वैल्यू दे दी है तो उसने आपने आपने उसे दूसरी वैल्यू जो है वो ड्राइव कर लिया, right. So one gram is the right answer.
अमूमन बुक्स में फोर्टी कहीं लिखा हुआ है, तो he is not asking the molar mass of sodium hydroxide, he is basically asking कि चार ग्राम पर डी एम क्यूब आपके पास मौजूद हैं, तो आप बताएं कि to fifty C M cube में कितना मैस होना चाहिए। तो ये मैंने आपको इक्वेशन जो है वो ड्राइव करके दिखा दी है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको पता लग जाए, right. So let's go ahead and talk about the seventh part of this M C Qs journey. Okay, so what which of the following solution is more dilute? इसमें से ज़्यादा डाइल्यूट कौन सा होगा? स्टूडेंट्स याद रखो, जैसे जैसे आप, जैसे ये नंबर लाइन है, ये वन है और आप जा रहे हो अवे फ्रॉम the one, यानी ज़ीरो, ये ज़ीरो है, चलें ये ज़ीरो है, ज़ीरो से आप जा रहे हो zero point one, zero point five, I don't know, और फिर यहाँ से one two three something like आप ग्रेटर वैल्यूज़ की तरफ जा रहे हो। तो कंसनट्रेशन याद रखो is asking कि जो ज़्यादा डाइल्यूट, डाइल्यूट मीन जिसमें ज़्यादा सॉल्वेंट होता है, तो आप ज़ीरो से अगर नीचे जितना नीचे जाओगे उतना ज़्यादा सॉल्वेंट होगा। तो अगर ये वैल्यू है तो कंसनट्रेटेड है, कंसनट्रेटेड है, इन दोनों में कंपेयर करो तो ये कंसनट्रेटेड है, ठीक है, और ये डाइल्यूट है। और अगर इन दोनों में करो तो ये कंसनट्रेटेड है, ये डाइल्यूट है, इन दोनों में करो तो ये कंसनट्रेटेड है, ये डाइल्यूट है, इन दोनों में करो तो ये कंसनट्रेटेड है, ये डाइल्यूट है, इन सब में करो तो ये डाइल्यूट है, राइट। यानी जो वन से वैल्यू बहुत छोटी होगी, ज़ीरो से बहुत छोटी होना शुरू हो जाएगी, that will be more dilute. तो बस ये एक हिंट ही याद रखो, बाकी तो ये डेफिनेटली एक्सपेरिमेंटली प्रूव करने वाली बात है, लेकिन अभी ये हिंट को दिमाग में रखो। उसके बाद चलते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ, right. A solution of sodium hydroxide contains twenty grams of the compound. एक हमारे पास सोल्यूशन है सोडियम हाइड्रोक्साइड का, अब उसमें हमारे पास ट्वेंटी ग्राम है और दो डी एम क्यूब सोल्यूशन है, यानी two thousand centimetre of cube solution है। So what is the molarity of the solution? अब मोलैरिटी निकालनी है जी हमने इसके अंदर। तो स्टूडेंट्स अब मोलैरिटी निकालने का फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। अब मोलैरिटी अगर आपने निकालनी है तो मोलैरिटी का फॉर्मूला होगा mass of a solute mass of solute over molar mass of a solute over the volume of the solution. अब आपके पास सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है ये कंपाउंड है, इसका जो मोलर मास होता है वो चालीस ग्राम्स होता है। फिलहाल वो आपको बीस ग्राम्स की मोलैरिटी पूछ रहा है और दो डी एम क्यूब सोल्यूशन दे रहा है। तो ये डाटा है आपके पास, तो डेफिनेटली ये वैल्यूज पुट करेंगे। मास ऑफ सोल्यूट क्या है आपके पास बीस, मोलर मास क्या है आपके पास चालीस, डिवाइड बाय आपने क्या करना है टू। सो ये इसको कट कर दें और टू बाय फोर देखें, टू बाय फोर जो है टू वन ज़ार टू टू ज़ार, तो वन बाय टू हो जाएगा, ओवर टू करना है, one by two zero point five को टू से डिवाइड कर दें। तो अगर आप कर देते हैं पॉइंट फाइव को डिवाइड टू के साथ तो आपके पास पॉइंट टू फाइव मोलैरिटी आती है। तो पॉइंट टू फाइव मोलैरिटी जो है आप चेक कर लें, ऑप्शन में है।
Yes, <laughs> okay, so let's go for the next question. Now students are asking which quantity is same, कौन सी quantity same है for one mole of hydrogen gas and one mole of water। यानी आपके पास one mole है हाइड्रोजन गैस के और one mole ही है water के, और इसमें कौन सी क्वांटिटी सेम होनी चाहिए? ओके, क्या मैस सेम होगा? ये तो ज़रूरी नहीं है, ये गलत हो गया। So number of atom same होंगे, ये बात बिल्कुल सच है। वैसे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल सेम होंगे, ओके, नंबर ऑफ एटम नहीं, नंबर ऑफ एटम भी डिफरेंट हो सकते हैं क्योंकि इसमें दो एटम्स हैं एक एक मोल के अंदर और इसमें एक मोल में तीन एटम्स हैं, तो डिफरेंट होंगे। तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल सेम हो सकते हैं, ये बात सच है। Number of gram atomic mass same होगा, ये बात गलत है। So C is the right option for this question. Students next question में पूछ रहा है जी if one mole of sodium contain X atoms, एक मोल में, वैसे आपको पता ही होगा एक्स कितने हैं, six point zero two into ten power twenty three, एक मोल में तो इतने ही होते हैं। So what is the number of moles contain forty-six gram of the sodium? Okay, so that's a big question to deal with. कर लेते हैं डील। One mole of sodium जो है वो बराबर हैं twenty-three grams of sodium के बराबर हैं six point zero two into ten power twenty three atoms के। ये हमारे पास तीन रिलेशंस आ रहे हैं आपस में, ठीक है। थ्री रिलेशंस जो हैं हम अभी फाइंड आउट कर रहे हैं और हमने ये मालूम करना है कि अगर आपके पास वन मोल सोडियम एटम है उसमें एक्स एटम्स हैं, आपके पास वन मोल सोडियम एटम है उसमें एक्स एटम्स हैं, so this much is the one mole answer twenty three gram के लिहाज से। So what is the number of moles contain forty six grams of sodium? Okay, so यहाँ पर क्या करना है, इस रिलेशन को हमने फॉलो करना है। So twenty three grams of sodium is equals to six point zero two into ten power twenty three atoms. तो क्या करें, यहाँ ट्वेंटी थ्री को वेव ऑफ करने के लिए वन ग्राम ऑफ सोडियम, क्योंकि ट्वेंटी थ्री यहाँ का डिवाइड कर देंगे, six point zero two into ten power twenty three atoms, ठीक है, डिवाइड बाय ट्वेंटी थ्री। अब हमने करना क्या है, कितने ग्राम लाने हैं, फोर्टी सिक्स ग्राम का आंसर लाना है, दोनों तरफ फोर्टी सिक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे। Forty six gram of sodium is equals to forty six multiplied by six point zero two into ten to the power twenty three atoms, और यहाँ पर नीचे डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी थ्री को। तो अब क्या होगा, ट्वेंटी थ्री वन था, ट्वेंटी थ्री टू था, तो टू को मल्टीप्लाई करेंगे six point zero two into ten power twenty three atoms. आप खुद सोचो, अगर वन मोल में, ठीक है, अगर ट्वेंटी थ्री ग्राम्स हैं तो फोर्टी, अगर वन मोल में ट्वेंटी थ्री ग्राम्स है तो फोर्टी सिक्स ग्राम में टू मोल्स ही होंगे ना। So look at that, टू मोल्स में डेफिनेटली इसको मल्टीप्लाई कर देंगे टू के साथ, हमारे पास आंसर क्या होगा, टू एक्स। ये हमारे पास एटम्स हैं और ये तो टू एक्स हमारे पास आंसर होगा। So that is the answer, right. So that's it students. अभी आप मज़ीद वीडियोस के लिए डिस्क्रिप्शन ज़रूर देख लेना, लिंक्स हैं उसके अंदर, और इसके अलावा आप चैप्टर की प्लेलिस्ट देख लेना, थंबनेल आ रहा है इसको देख लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मेरी वीडियोस को मिस मत करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। That is what the biggest help you can do for me. और that's it, thank you so much. अपना बहुत ख्याल रखिएगा, और कोई अगर आपको वीडियो बनवानी है तो मुझे मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा। That's it, thank you so much, अपना ख्याल रखिएगा।